हाय एवरीवन, आज हम the hitman bodyguard movie को एक्सप्लेन करेंगे। मूवी की शुरुआत में हम माइकल को देखते हैं जो कि एक ट्रिपल ए एजेंट होता है, जो कि अपनी सिक्योरिटी के साथ कुरिसावा नाम के आदमी को एयरपोर्ट पर ले जा रहा होता है और फिर वो अपने बॉडीगार्ड्स के साथ उसे सेफली एयरपोर्ट तक पहुंचा देता है और माइकल अपने इस काम से काफी खुश होता है। और फिर कुरिसावा जा रहा होता है तो माइकल उसे बाय बोल रहा होता है, लेकिन तभी उस कुरिसावा को कोई गोली मारकर मार देता है। अब हम दो साल बाद देखते हैं जहाँ माइकल की उस वजह से पूरी जिंदगी उजड़ चुकी होती है और वो अपनी कार से एक जगह पर आया होता है जहाँ पर वो एक आदमी को सेफली निकालने के लिए आया होता है, जहाँ पर उसकी ट्रिपल ए वाली जॉब जा चुकी होती है, लेकिन वो ऐसे ही लोगों को बचाने का काम करता है और उस आदमी को कुछ लोग मारना चाह रहे होते हैं जिसे कि वो बचा कर ले जाता है। जहाँ पर माइकल पूरा ध्यान देकर उसे नीचे ले जाता है और उसकी कार से न ले जाकर बल्कि अपनी कार की ओर ले जाता है। और फिर वो पुलिस को कॉल करके बताता है कि यहाँ पर कुछ लोग जख्मी पड़े हैं, क्योंकि माइकल ने उस आदमी के पास जाते वक्त ही उन सभी लोगों को ठिकाने लगा दिया होता है जो उस आदमी को मारना चाह रहे होते हैं। और उस आदमी की कार के बारे में बताता है जिस पर बम लगा होता है और वो उसी वक्त फट जाता है। इस तरह माइकल उस आदमी को सेफली लेकर वहां से चला जाता है। फिर हम डुकोविच नाम के आदमी को देखते हैं जो कि अपने कुछ सोल्जर्स के साथ एक आदमी के घर पर आता है जो कि प्रेसिडेंट होता है, जहां पर वो अपने सोल्जर से उसके घर में छानबीन करवाता है और उस आदमी के लिखे हुए को पढ़कर बोलता है देश जब ही तरक्की कर सकता है जब जाति के नाम पर कत्लेआम खत्म होगा। और उस आदमी ने डुकोविच के बारे में और भी बहुत कुछ लिखा होता है, जहाँ डुकोविच उस आदमी के सामने उसकी फैमिली को लाता है और उन्हें मार देता है। इस सब के बारे में वो आदमी कोर्ट में बता रहा होता है। और अब डुकोविच एक्स प्रेसिडेंट होते हैं, पर डुकोविच का वकील बताता है कि इसके पास कोई भी सबूत नहीं है, इसलिए वो इस केस को डिसमिस करने की कहता है, जिसके लिए कोर्ट उस आदमी को कुछ वक्त और देती है। और बाहर सभी लोग भी डुकोविच से भड़के हुए होते हैं क्योंकि उसने जाति के नाम पर कई लोगों को मारा होता है। और अब डुकोविच को सजा दिलाने के लिए उन्हें सबूत की जरूरत होती है, तो इंटरपोल के एजेंट इसके लिए एक आदमी को लाते हैं जिसका नाम डेरियस किनकेड होता है, जिससे वे कहते हैं अगर तुम डुकोविच के खिलाफ गवाही दोगे तो हम तुम्हारी वाइफ सोनिया को आजाद कर देंगे। तो डेरियस इसके लिए उनकी बात मान जाता है। कसोरिया जो कि इसकी हेड होती है वो अपने ऑफिसर्स के साथ डेरियस को भेजती है, जो टीम उसे कोर्ट तक ले जाएगी और उस टीम की लीडर एमिला रसेल होती है, जहां कसोरिया के साथ जैन नाम का ऑफिसर भी होता है। तो डेरियस कसोरिया से कहता है डुकोविच के खिलाफ जो भी गया है वो मारा गया है और मेरी सिक्योरिटी के लिए तुम इन लोगों को भेज रहे हो, इसकी बजाय तुम मुझे तुम आजाद कर दो और गन दे दो, मैं खुद ही वहां चला जाऊंगा। जिसे जैन बताता है तुम्हारी गवाही की खबर किसी को भी नहीं है। जिसे कैसोरिया बताती है कोर्ट ने कल शाम पाँच बजे तक का वक्त दिया है और उससे कहती है अगर तुम्हें अपनी बीवी की मदद करनी है तो हमारे साथ चलो। तो डेरियस इसके लिए मान जाता है और रसेल अपनी टीम के साथ उसे वहां से ले जाती है। और वे चलते हुए डेरियस को बताते हैं कि वे जिस रास्ते से गुजर रहे हैं उसे खाली करवा दिया है, पर एक जगह पर जाकर उनकी एक गाड़ी में धमाका हो जाता है जहाँ पर और भी लोग आकर उन्हें घेर लेते हैं और उन पर हमला करना शुरू कर देते हैं, जिन पर वे ऑफिसर्स हमला करके रोकने की कोशिश करते हैं। और डेरियस की आंखें खुलती है तो उसके सामने चाबी होती है जिससे कि वो खुद को आजाद कर लेता है। बाहर वे ऑफिसर्स कईयों को तो मारते हैं लेकिन वे धीरे धीरे करके सभी खत्म हो जाते हैं। और अब डेरियस के साथ रसेल होती है जो कि उसे रोके रखती है और बाहर से वे लोग उन पर हमला करने की कोशिश करते हैं और वे उनके दरवाजे को तोड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं तो डेरियस उसे कवर देने को कहता है, जिसके बाद डेरियस बाहर जाकर उन लोगों को मारना शुरू कर देता है जिसे कि रसेल भी कवर दे रही होती है। इसी बीच डेरियस को गोली लग जाती है, लेकिन वो संभल कर वहाँ से जाने लगता है, जिसके पीछे रसेल उसे रोकने के लिए आती है। तो डेरियस उसे कहता है तुम्हें दिखाने क्या इंटरपोल मिला हुआ है, या तो तुम मुझे मार दो या फिर मरता हुआ देखो। तो रसेल उसे वहाँ से अपने साथ सेफ हाउस में ले जाती है, जहाँ पर रसेल को कॉल आ रहा होता है, लेकिन डेरियस कहता है उस फोन को गलती से भी मत उठा लेना, उनको हमारे रास्ते के बारे में किसी खबरी ने जरूर बताया होगा। अब मुझे कुछ दवाई और तुम्हें थोड़ी मदद चाहिए, तो अब ऐसे इंसान को फोन करो जिसका इंटरपोल से दूर दूर तक कोई वास्ता ना हो, जिसके लिए रसेल माइकल को कॉल करती है, क्योंकि जब माइकल ट्रिपल ए एजेंट था तो रसेल उसकी गर्लफ्रेंड थी, जिसे अमेलिया रसेल कॉल करके बताती है कि मेरा एक काम है जो तुम्हें करना है, लेकिन माइकल उनके पास्ट की वजह से उसकी मदद करने से मना कर देता है, जिससे रसेल आने को कहती है और उसे बताती है अगर तुम मेरी बताई हुई जगह पर नहीं आए तो मैं तुम्हारी सारी पोल इंटरपोल के सामने खोल दूंगी और फिर तुम कभी भी ट्रिपल ए वाला ओहदा नहीं ले पाओगे। इसके बाद उसे फिर से मदद करने के लिए कहती है तो माइकल इसके लिए मान जाता है। फिर जहाँ पर उन पर हमला हुआ था वहाँ पर इंटरपोल की पुलिस आ जाती है, जिस हमले के बारे में कसोरिया को बताते हैं और बताते हैं कि डेरियस और रसेल गायब है। तो कसोरिया जेन से कहती है टीम में कोई गद्दार है और जेन को डुकोविच के पास भेज देती है ताकि वो उससे कुछ उगलवा सके। साथ ही डेरियस की वाइफ की सिक्योरिटी बढ़ाने को कहती है। फिर हम जेल में सोनिया किनकेड को देखते हैं, जिसके पास कॉल आता है जो कि डेरियस का होता है। तो सोनिया उसका पहले गालियों से स्वागत करती है, जिससे डेरियस बात करता है और सोनिया जेल से बाहर दिखने वाली क्लॉक के बारे में उसे बताती है, जिसके साथ ही डेरियस अपने पैर में लगी हुई गोली को निकाल लेता है। और फिर वे ऐसे ही बात करते हैं तो कुछ देर बाद उनके फोन का टाइम आउट हो जाता है, जिससे कि सोनिया काफी गुस्सा करती है। फिर हम माइकल को देखते हैं, जिसे रसेल ने जो भी सामान मंगाया होता है वो लेकर वहाँ पर आ जाता है। तो रसेल माइकल से कहते हैं तुम्हें मेरे एक क्लाइंट को कहीं पहुंचाना है। तो माइकल वहाँ की चीजों को देखते हुए कहता है आजकल मैं बड़े क्लाइंटों को नहीं देखता, पर मैं आजकल छोटे मोटे चोर उचक्कों को इधर से उधर पहुंचाता हूँ और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ, क्योंकि माइकल जब ट्रिपल ए एजेंट था और उससे वो जापानीज आदमी मरा था तो वो इसका जिम्मेदार रसेल को मानता है। और फिर रसेल से कहता है मैंने तुम्हें उस आदमी के बारे में बता दिया क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता था। तब माइकल बहुत ही ऊंचाइयों पर था, लेकिन अब कुछ भी नहीं बचा, जिसका जिम्मेदार वो रसेल को ही मानता है। तो रसेल उसे चुप कराते हुए कहती है मैंने कभी भी तुम्हारा इस्तेमाल नहीं किया, मैंने बस तुम्हें छोड़ दिया क्योंकि तुम उस गलती के लिए मुझे माफ नहीं कर पाए जो मैंने कभी की ही नहीं। फिर रसेल उसे उस क्लाइंट के बारे में बताती है कि वो अंदर है, जहाँ डेरियस बाहर आकर माइकल को देखता है और जब भी एक दूसरे को देखते हैं तो दोनों आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं, जैसे भी एक दूसरे को पहले से ही जानते हो। जहाँ पर माइकल डेरियस को शांत कराता है, लेकिन डेरियस इतना घायल होता है कि वो वहीं बेहोश हो जाता है। इसके बाद हम डुकोविच को देखते हैं, जिसके पास जेन आता है और हमें पता चलता है कि जेन ही वो गद्दार है जिसने डेरियस के बारे में डुकोविच को बताया। जहाँ पर जेन ने उसे बताया था तो वो डुकोविच से अपने पैसे मांगता है, जहाँ डुकोविच उसके हाथ में पेन दे मारता है और उसे कहता है जब तुम किनकेड को मार दोगे तब तुम्हें अपने पैसे मिल जाएंगे। इसके बाद हम माइकल को देखते हैं जो रसेल से कहता है ये एक कातिल है, तुम इसे बचाना क्यों चाहती हो। तो रसेल उसे बता देती है कि ये डुकोविच के खिलाफ गवाह है, मैं इसे कहीं भी नहीं ले जा सकती क्योंकि इंटरपोल में गद्दार छुपा हुआ है। फिर उससे कहती है तुम मेरा ये काम कर दो, इसके बदले में मैं तुम्हारा करियर वापस दिलवा दूंगी। माइकल को इस पर विश्वास नहीं होता तो वो उसे बताती है कि मेरी पहुंच बहुत दूर तक है और फिर वो डेरियस को माइकल के पास छोड़कर वहां से चली आती है। फिर हम कोसोरिया को देखते हैं जो कि जैन से बात कर रही होती है, जहाँ एक ऑफिसर कैसोरिया को बताती है कि सेफ हाउस में कुछ हलचल देखी गई है, तो कैसोरिया वहाँ पर एक टीम को भेजने को कह देती है। लेकिन इस बात को जैन भी सुन लेता है और वो डकोविच को बता देता है, जिससे डकोविच के लोग भी डेरियस को मारने के लिए चले आते हैं। फिर हम माइकल को देखते हैं जहाँ पर डेरियस को भी होश आ गया होता है और माइकल उससे बात कर रहा होता है। तभी वहाँ पर कॉल आता है तो माइकल कहता है अगर ये कॉल रिसीव नहीं हुआ तो उनके ऑफिसर्स यहाँ पर आ जाएंगे। और वो बाहर देखता है तो वहाँ पर पुलिस आ गई होती है। तो माइकल डेरियस को वहाँ से निकालने लग जाता है और डेरियस को अपने पीछे ही रहने को कहता है। फिर वे दरवाजे के पास पहुंचते हैं तो वहाँ दो ऑफिसर होते हैं जिन्हें देखकर माइकल कहता है हम दूसरे रास्ते से जाएंगे, लेकिन डेरियस वहीं से चला जाता है और उन ऑफिसर्स को मार देता है और उन गोलियों की आवाज को पुलिस सुन लेती है, जिससे कि वो और भी ज्यादा अलर्ट हो जाती है। फिर हम माइक को देखते हैं जो कि डेरियस को लेकर ऊपर जा रहा होता है, जहाँ पर डुकोविच के और भी लोग उन्हें मारने के लिए आते हैं, लेकिन वे उन्हें संभाल लेते हैं और फिर वे छत पर चले जाते हैं, जहाँ पर माइकल सोच रहा होता है कि हमें यहाँ से नहीं कूदना चाहिए, लेकिन डेरियस वहाँ से नीचे कूद जाता है और डुकोविच के लोग भी आ रहे होते हैं तो माइकल भी वहाँ से चला जाता है। इसके बाद माइकल अपनी कार तक पहुंच जाता है और फिर वे दोनों वहाँ से निकल जाते हैं, जहाँ पर माइकल उसके बारे में बताता है और कहता है तुम्हारे जैसे आदमी के बारे में पता होना ही चाहिए। लेकिन डेरियस भी उससे कहता है तुम बचपन से ही पुलिस वाले बनना चाहते थे, लेकिन उसमें इतनी कमाई नहीं होती तो तुम सी आई ए में चले गए। और डेरियस सीट से नीचे छुपता है तो उसे वहाँ पर बोतल मिल जाती है, जिसे लेकर वो माइकल का काफी मजाक उड़ाता है। फिर हम कसोनिया को देखते हैं जिसे माइकल के बारे में पता लग गया होता है और वो रसेल को बताती है, जिससे कसोनिया कहती है तुम दोनों के बीच में पहले रिलेशनशिप थी और तुमने डेरियस को सेफ हाउस में ले जाकर इसे इसमें शामिल कर लिया। तो रसेल उन्हें बताती है गद्दार हमारी ऑफिस में से ये, इसलिए मेरे पास कोई और मौका नहीं था। पर कैसोनिया उसे निकाल देती है। तो रसेल जाती है कहती है अगर माइकल और डेरियस ने एक दूसरे को नहीं मारा तो उन्हें कोर्ट तक जाने से कोई नहीं रोक सकता। जिसके पास जेन आकर कहता है हमें उस खबरी का पता लगाना पड़ेगा और फिर उससे माइकल के बारे में पूछकर कहता है मैं कसोरिया से बात करूंगा कि तुम्हें वो वापस आने दे, पर तुम मुझसे कुछ भी नहीं छुपाना। और फिर रसेल के जाने के बाद वो डुकोविच को उनकी कार के बारे में बता देता है। पर अब माइकल इनको देखते हैं जो कि उस कार को छोड़ देते हैं और दूसरी कार चुरा लेते हैं, जहाँ डेरियस माइकल से पूछता है आखिर तुमने ट्रिपल एजेंट छोड़ा क्यों, या तुमसे चूक हो गई और तुम्हारा क्लाइंट मारा गया। तो माइकल उससे पूछता है आखिर तुम कैसे पकड़े गए। तो डेरियस बताता है वो एक आदमी को मार रहा था, तभी उसे कॉल आया जिसमें उसकी बीवी का कार एक्सीडेंट हो गया, तो वो जल्दी से हॉस्पिटल में देखने के लिए गया, लेकिन वहाँ पुलिस उसका इंतजार कर रही थी। और माइकल से कहता है ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे एजेंट रसेल तुम्हें यहाँ से यहाँ ले आई, शायद उसने इसलिए छोड़ा क्योंकि तुम छत से न कूदना और सीट बेल्ट बांधना जैसी बकवास करते रहते हो। तो माइकल उससे पूछने लगता है कि उसे कितनी बार गोली लगी और डेरियस भी उससे पूछता है तो माइकल बताता है कि उसे एक बार भी गोली नहीं लगी। जिस पर डेरियस कहता है क्या तुमने कभी भी किसी क्लाइंट के लिए गोली नहीं खाई। और अपनी पहले की बातों को बताते हैं जब डेरियस ने माइकल को गोली मारने की कोशिश करी और डेरियस माइकल से कहता है अगर मैं तुम्हारा क्लाइंट होता तो मैं चाहता कि तुम मेरे लिए गोली खाओ। और फिर डेरियस गाना गाने लगता है तो माइकल भी उसके साथ दूसरा गाना गाने लग जाता है। फिर हम सोनिया को देखते हैं जिसके पास वे लोग डेरियस के बारे में ले आते हैं, जिनसे सोनिया कहती है तुमने उसे घुमाया और अब तुम पूछने के लिए आ गए कि वो कहाँ है। जिससे वो ऑफिसर पूछता है अगर आपको पता है कि वो कहाँ है तो आप बता दीजिए, उनकी जान खतरे में है। जिसे सुनकर सोनिया हंसने लगती है और उनसे कहती है उसे कोई नहीं मार सकता।
और फिर उन्हें दो चार बातें सुनाकर वहां से भगा देती है। फिर हम डुकोविच के लोगों को देखते हैं जो कि उस कार के पास पहुंच जाते हैं, सी सी टी वी फुटेज देखने के लिए पहुंच जाते हैं, जिससे उन्हें उस कार के बारे में पता लग जाता है और उसका साथी बताता है कि उन्होंने एक सिग्नल ट्रेस किया है। फिर हम माइकल इनको देखते हैं जो कि शहर से बाहर जंगल में पहुंच जाते हैं, जहां पर डेरियस टॉयलेट करने के लिए जाता है। तो माइकल रसेल को बता देता है कि अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब माइकल बाहर देखता है तो डेरियस टॉयलेट का बहाना बनाकर कहीं चला गया होता है, जिसे माइकल ढूंढने के लिए जाता है तो डेरियस पीछे से कार में आकर उसे स्टार्ट करने लगता है, लेकिन माइकल वहां आकर उसे पकड़ लेता है। तभी वहां उन पर डुकोविच के लोग आकर हमला कर देते हैं। तो डेरियस माइकल से एक गन मांगता है, लेकिन वो उसे नहीं देता। लेकिन वे उनकी कार पर हमला करते जा रहे होते हैं तो डेरियस कहता है हम दोनों साथ में हमला करेंगे, जहां पर डेरियस गिनती पूरी होने से पहले ही उन तीनों को मार देता है, लेकिन इस सब में उनकी कार भी ब्लास्ट हो गई होती है। तो माइकल कहता है समझ में नहीं आता कि उन्हें हमारी लोकेशन का पता कैसे चला। तभी वो नीचे पड़ा हुआ मोबाइल देखता है, जिसके बारे में वो पूछता है तो वो डेरियस का होता है, जो कि उसने कहीं से उठा लिया था। तो माइकल इसके लिए उसे डांटता है और कहता है टकले इसकी वजह से ही वे हम तक पहुंचे हैं, जिसके लिए डेरियस उसे सॉरी बोल देता है। और फिर माइकल उस पर गुस्सा करता है और डुकोविच के लोगों की कार की ओर जा रहा होता है, लेकिन तभी उनकी कार ब्लास्ट कर जाती है, जिससे एक रॉकेट निकलकर उस कार पर भी लग जाता है, जिससे कि वो भी ब्लास्ट कर जाती है। और फिर वे दोनों पैदल पैदल ही वहां से जाने लग जाते हैं, जिससे डेरियस कहता है ये काम करने के बाद एजेंट रसेल तुम्हारे पास वापस आ जाएगी, और उससे कहता है प्यार के बिना कुछ भी नहीं है, मैंने कितनों को मारा और कितना पैसा कमाया, इन सब बातों का कोई मतलब नहीं अगर मैं सोनिया से शेयर ना करूं। तो माइकल उससे पूछ ही लेता है कि वे दोनों मिले कैसे, जिस पर डेरियस बताता है कि वो एक बार में आराम से बैठा था, जहां पर सोनिया को परेशान करने के लिए कुछ लोग आते हैं तो वो उन्हें मारने लग जाती है, जिसे कि डेरियस भी देख रहा होता है और सोनिया उन लोगों को मारते हुए डेरियस के पास आती है। तो डेरियस बताता है कि वे पूरी रात डांस करते रहे। इसके बाद वे वहाँ पर बैठे होते हैं तो वहाँ एक गाड़ी आती है जिससे कि वे लिफ्ट मांग लेते हैं और माइकल उसे बताता है कि वो उसे अपने सीक्रेट ठिकाने पर ले जा रहा है, जिस गाड़ी के अंदर बहुत सारी नन भी होती है। फिर हम डुकोविच के आदमी आइवन को देखते हैं, जहाँ डुकोविच कहता है अगर डेरियस नहीं मरा तो शायद उसे ऊपर वाला बचाना चाहता है, इसलिए उसे दूसरा प्लान तैयार रखने को कहता है। इसके बाद हम माइकल इनको देखते हैं जो कि नन इनके साथ एम सी डेन में पहुंच जाते हैं। फिर वे बोट से जा रहे होते हैं तो माइकल उससे पूछता है क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम अच्छे आदमी हो। तो डेरियस बताता है जब उसने पहली बार किसी को मारा था तब वो सिर्फ सोलह साल का था, जहाँ एक आदमी चर्च में घुसाता है, जहाँ फादर ने उससे कहा तुम चोरी मत करना, तुम्हें जो चाहिए वो ले जाओ, पर वो आदमी लूट के इरादे से नहीं बल्कि उसे मारने के लिए ही आया था और उसकी लाश वहीं छोड़ दी ताकि लोग उसे देख सके, जिसे कि डेरियस ने देख लिया था और वो उस आदमी को मार देता है। तो माइकल उससे पूछता है तुम्हारे जैसे अच्छे इंसान की मुलाकात डुकोविच से कैसे हो गई। इस सब के बाद माइकल उसे अपनी खुफिया जगह पर ले जाता है जहां उसे दरवाजा खुल नहीं रहा होता है, जिसे कि माइकल ट्राई कर रहा होता है, लेकिन डेरियस अंदर जाकर उसे खोल देता है, जिसे माइकल बताता है उसे चार घंटे में कोर्ट पहुंचना है। फिर हम डुकोविच को देखते हैं जो कि कोर्ट में होता है, जहां पर कैसोनिया, रसेल ये सब भी होते हैं, जहां पर माइकल रसेल को कॉल करता है और उसे बताता है कि हम पहुंच रहे हैं, जिसे माइकल बताता है कि मैंने तुम्हें कॉल इसलिए किया है क्योंकि मैंने तुम्हें माफ किया, जिस पर रसेल उसे काफी डांटती है और कहती है मैंने कोई गलती की ही नहीं। साथ ही उससे कहती है तुम डेरियस को जल्दी लेकर आओ। तो माइकल डेरियस को देखने के लिए जाता है लेकिन वो वहाँ पर नहीं होता और बाहर डुकोविच के लोग डेरियस का इंतजार कर रहे होते हैं ताकि वे उसे मार सके।
पर हम डेरियस को देखते हैं जो कि एक शॉप पर होता है, जहाँ से वो निकलता है तो उसके पीछे एक आदमी आता है, लेकिन माइकल उसे मार देता है। ऐसे ही कई लोग डेरियस को मारने के लिए आते हैं, लेकिन माइकल उन्हें ठिकाने लगाता जाता है। और फिर माइकल उस क्लॉक पर चला जाता है जिसे कि सोनिया ने बताई थी, जहाँ पर वो सोनिया के लिए गुलदस्ता रख देता है जिसे कि सोनिया देख लेती है। जहाँ पर माइकल आकर उसे कहता है तुम फूल भेज भी तो सकते थे। तो डेरियस कहता है फूल भेजने में अपनापन नहीं होता। और माइकल से कहता है मुझे पता है तुम मेरे पीछे वाले लोगों को मारते आ रहे हो। तो माइकल उससे कहता है तुम जानते थे फिर भी फूलों को रखना जरूरी था। जिस पर डेरियस बताता है मैं बहुत वक्त तक सोनिया के इतने करीब नहीं पहुंच पाऊंगा। और उससे पूछता है मैंने जो तुम्हारे घर में रसेल और तुम्हारी फोटो देखी थी तो उस फोटो को खिंचाने के लिए तुमने क्या क्या किया था। जिस पर माइकल कहता है उसने सब कुछ किया। तो डेरियस कहता है तुम नियमों को बहुत मानते हो लेकिन फिर भी वो तुम्हें झेल सकती है तो वो बहुत अच्छी लड़की है। जिससे माइकल बताता है कि आज उसने उससे माफी मांगी लेकिन उसने मुझे बहुत डांटा। और उसे कहता है क्या मुझे उस जापानीज आदमी कुरोसावा के बारे में भूल जाना चाहिए। जिसके बारे में डेरियस पूछता है तो बताता है कि रसेल ने उसका नाम बता दिया और वो मारा गया। जिसे सुनकर डेरियस बहुत हंसता है और माइकल को बताता है कि वो वही था जिसने उस आदमी को मारा था। फिर माइकल से कहता है मुझे लगा तुम्हें पता होगा कि उसे मैंने मारा था, लेकिन माइकल इसके लिए उसे मारता है और उसे छोड़कर बाहर आ जाता है, जहाँ उसे अब एहसास हो जाता है कि उसने रसेल को यूं ही डांटा। फिर डेरियस बाहर आता है तो लेवन ये उसे देख लेते हैं और उस पर हमला करना शुरू कर देते हैं, लेकिन माइकल उसकी मदद नहीं करता। जहाँ पर डेरियस उन लोगों से लड़ रहा होता है और फिर वो उनसे बचकर भगने लगता है तो डुकोविच के लोग गाड़ियां लेकर उसका पीछा करने लग जाते हैं, जहाँ पर माइकल भी अपना गुस्सा उतारकर उसे बचाने के लिए चला आता है। और डेरियस एक ट्रेन के लटक जाता है जिसका कि वे कार से पीछा कर रहे होते हैं, जिस पर वो पुल के ऊपर से उतरकर एक बोट को ले लेता है। अब इतनी गोलियां चलने की वजह से इंटरपोल के लोग भी उनके पीछे लग जाते हैं, लेकिन डुकोविच के लोग उन्हें भी साइड में कर रहे होते हैं। और अब माइकल भी वहाँ बाइक लेकर आ जाता है जो कि डेरियस और उनकी मदद करने के लिए साइड में आ जाता है। साथ ही वो डुकोविच के लोगों को हमला करने से भी रोकता है। ऐसे ही एक दूसरे पर गन चलाते हुए काफी आगे निकल जाते हैं, जहाँ पर डेरियस के सामने एक आदमी रॉकेट लॉन्चर लेकर तैयार हो जाता है, लेकिन माइकल वहाँ आकर उसे ऐसा करने से रोक लेता है, जिससे डेरियस बोट लेकर वहाँ से निकल जाता है। लेकिन डुकोविच के लोग आकर माइकल की बाइक को टक्कर मार देते हैं, जिसे कि डेरियस देख लेता है, लेकिन वो इस सब में कुछ नहीं कर पाता। और वे लोग माइकल को अपनी जगह पर ले गए होते हैं, जहाँ पर उनका एक आदमी माइकल से डेरियस के बारे में पूछता है, लेकिन माइकल उन्हें बताता है कि उसे कुछ भी पता नहीं है। तो वे लोग माइकल को करंट देकर टॉर्चर करते हैं, जहाँ पर उसे बचाने के लिए डेरियस आ जाता है और उन सभी को मारकर माइकल को अपने साथ कार से वहाँ से ले जाता है। फिर जब माइकल की आंखें खुलती है तो डेरियस उससे माफी मांगता है क्योंकि उसकी वजह से रसेल से माइकल का रिश्ता टूट गया। और माइकल उससे कहता है मैं इसके लिए खुद ही जिम्मेदार हूँ। तो डेरियस उससे कहता है हम इसे ठीक भी कर सकते हैं, और उससे पूछता है कि वे दोनों कैसे मिले। तो माइकल उसे बताता है कि वो अपने एक क्लाइंट के फ्यूनरल पर गया था, जहाँ पर अमीलिया रसेल भी अपने इंटरपोल साथियों के साथ मौजूद थी, जो कि उसके क्लाइंट के भाई को पकड़ने के लिए आए थे। पर उस आदमी को इसके बारे में पता लग जाता है तो रसेल और उसके एजेंट्स उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं, जहाँ पर रसेल उसका पीछा कर रही होती है। इसी बीच वो माइकल से टकरा जाती है और उसके बारे में माइकल बता रहा होता है कि अब सब कुछ बर्बाद हो चुका है, जिसे डेरियस अंत कहता है कि तुम रोना धोना बंद करो। फिर हम डुकोविच के लोगों को देखते हैं जो कि कार को साइड में लगाकर उनका इंतजार कर रहे होते हैं। फिर माइकल ये भी पार्किंग में होते हैं, जहां माइकल कहता है वे सब वही हैं, वे हमारा इंतजार कर रहे हैं। और फिर डेरियस से कहता है क्यों ना हम इसे छोड़कर तुम्हारी वाइफ सोनिया को छुड़ा लाए।
लेकिन डेरियस इसके लिए मना करते हुए कहता है मैं तुम्हें पहले ट्रिपल ए का रुतबा दिलाऊंगा जो मैंने छीना था और मुझे डुकोविच को भी सबक सिखाना है। इसके बाद वे दोनों दूसरी कार चुराकर वहां से जाने लगते हैं, लेकिन उस कार के गुब्बारे फूल जाते हैं तो डेरियस माइकल को हटाकर खुद ड्राइव करता है। फिर हम जेन को देखते हैं जो कि रसेल के पास आता है, जो उससे कहता है डुकोविच अब आजाद हो जाएगा, माइकल के बारे में शायद तुम गलत थी। फिर हम माइकल को देखते हैं जो कि रसेल को ही कॉल करता है और उसे बता देता है कि वो डेरियस को लेकर आ रहा है। लेकिन तभी डुकोविच के लोग उन्हें देख लेते हैं और उनकी कार उनके पीछे लग जाती है और उनकी कार डेरियस इनके पीछे आ रही होती है, जहां पर माइकल रसेल से माफी मांगकर अपने दिल की बात कहने वाला होता है, जिसमें वो काफी घबराया हुआ होता है। लेकिन डेरियस भी उसकी ओर देख रहा होता है तो उनकी गाड़ी ठुक जाती है, जिससे कि माइकल बाहर चला जाता है। तो डेरियस उससे पूछता है तुम्हारे सीट बेल्ट रूल का क्या हुआ, लेकिन उनके पीछे डुकोविच के लोग भी आ रहे होते हैं तो माइकल वहां से चला जाता है और डेरियस भी कार लेकर चला जाता है, जहां से माइकल एक ट्रेन में बैठ जाता है, लेकिन डुकोविच के लोग भी वहां आ जाते हैं। तो माइकल उन्हें देख लेता है और उन्हें किसी तरह चकमा देकर वहां से निकल जाता है। फिर हम डेरियस को देखते हैं जिस पर डुकोविच के लोग गाड़ियों से हमला कर रहे होते हैं, जहां पर रसेल का कॉल चल रहा होता है तो वो उसे बता देता है कि माइकल को तुम्हारी परवाह है और वो तुम्हें बहुत पसंद करता है। और फिर उसके पीछे जो गाड़ियां लग रही होती है उनमें से ज्यादातर उसे वो पीछा छुड़ा लेता है। इसके बाद वो मेन रोड पर जाकर आखिरी बची हुई गाड़ी से भी पीछा छुड़ा लेता है। फिर हम माइकल को देखते हैं जिसके पीछे अभी भी वे लोग पड़े होते हैं तो वो रेस्टोरेंट में आ जाता है, जहाँ पर वे लोग आते हैं तो माइकल उन्हें खूब मारता है, जहाँ पर आखिर में आइवन भी गन लेकर आ जाता है, जिससे कि माइकल शॉप से बाहर चला जाता है। और फिर वो एक दूसरे शॉप में चला जाता है जहाँ पर आइवन आता है तो वो उस पर हमला करता है और अब आइवन के पास गन नहीं होती तो वो उस पर हमला करता है और फिर उसके गले में एक जंजीर लटकाकर फंसा देता है, जहाँ काम कर रहे आदमी से गन लेकर आइवन को मार देता है, जिसके पास डेरियस आकर बताता है कि टाइम निकला जा रहा है और अब कोर्ट की पांच बजे की डेडलाइन अब खत्म होने वाली होती है। लेकिन वे दोनों उस टूटी फूटी कार को लेकर वहां पहुंच जाते हैं और फिर डेडलाइन खत्म होने से पहले जज के सामने पहुंच जाते हैं, जहां रसेल आकर माइकल से पूछती है तुम ठीक तो हो। फिर वे डेरियस से उसका नाम पूछते हैं तो डेरियस बताता है उसका सर नेम किनकेड नहीं है, ये नाम उसकी मां ने दूसरी शादी करी थी तब मिला था और उसके असली पिता फादर थे। तो माइकल को पता चलता है कि वो डेरियस के पिता थे जिसके लिए उसने जान ली थी। फिर डेरियस उनसे कहता है मैंने इसके लिए काम तो नहीं किया लेकिन एक बार मिला था, जहां डुकोविच डेरियस से दूसरे पार्टी के लीडर को मरवा रहा था, लेकिन डेरियस ने इसके लिए मना कर दिया क्योंकि वो अपने ही गांव के लोगों को मारने का हुक्म दे रहा था। और फिर वो अपनी वेबसाइट और पासवर्ड बता देता है जिसमें कि डुकोविच के खिलाफ सारे सबूत थे, जिससे अब सभी लोगों को पता चल जाता है। तो डुकोविच अपने आदमी को प्लान बी का इशारा कर देता है और कोर्ट से बात करने लग जाता है कि इसने जो भी कहा वो सही है। तो जेन वहां से बाहर जा रहा होता है जिसे रसेल देख लेती है और वो उसका पीछा करती है। फिर बाहर के ऑफिसर देखते हैं कि उनकी ओर एक ट्रक आ रहा है तो वे सभी लोगों को वहां से दूर करते हैं, जहां पर वो ट्रक आकर टकराता है तो वहां जोर का धमाका होता है। इसका फायदा उठाकर डुकोविच एक ऑफिसर से गन ले लेता है और डेरियस को मारने की कोशिश करता है, लेकिन उसके सामने माइकल आ जाता है जिसको वो गोली लग गई होती है, लेकिन किशोरी अपने ऑफिसर से पकड़वा देती है और उसे वहां से भेजती है। फिर डेरियस माइकल के पास होता है तो माइकल उससे कहता है तुम्हें डुकोविच को रोकना होगा। तो डेरियस भी वहां से चला जाता है। फिर हम डुकोविच को देखते हैं जिसे वे ऑफिसर ले जा रहे होते हैं, उनमें से उसका एक आदमी होता है और हॉस्पिटल वाले उनकी मदद करने के लिए हेलीकॉप्टर भेजते हैं तो डुकोविच के लोग उसके अंदर चले आते हैं। इसी बीच अब रसेल को भी पता लग जाता है कि जेनी वो गद्दार है, जिसे कि वो रोकने लग जाती है। फिर हम डेरियस को देखते हैं जिसे वो ऑफिसर रोकने की कोशिश करता है, लेकिन डेरियस उससे लड़के उसकी गन ले लेता है और डुकोविच को रोकने के लिए उस पर हमला करता हुआ उसके पीछे चला जाता है। लेकिन वहाँ डुकोविच के लोगों का हेलीकॉप्टर आ जाता है जो कि डेरियस पर हमला करता है तो डेरियस उनसे छुप जाता है। फिर हम देखते हैं कि जेन रसेल को मारने वाला होता है, लेकिन माइकल आकर उसे मार देता है। तो रसेल माइकल के पास आकर उसे संभालती है। इसके बाद वे हेलीकॉप्टर में बैठे लोग रिलैक्स होकर डुकोविच को लेने के लिए आने लगते हैं, लेकिन डेरियस उस आदमी को गोली मार देता है जिससे कि उनका हेलीकॉप्टर ही क्रैश हो जाता है। और फिर डेरियस डुकोविच के पास आता है तो डुकोविच उससे कहता है तुम सभी को बचाकर हीरो बन गए, लेकिन ये मत सोचना कि इससे तुम्हारी पहचान बदल जाएगी, तुम जैसे आदमी का ना ही उद्धार हो सकता है ना ही प्रायश्चित। लेकिन डेरियस को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और कहता है मैं जैसा हूँ वैसा ही ठीक हूँ। और उसे कहता है तुमने अपनी मौत को तब बुला लिया जब तुमने मेरे बॉडीगार्ड को मारा। इसके बाद वो उसे नीचे गिर कर मार देता है। फिर हम माइकल को देखते हैं जिसके पास रसेल होती है और अब सब कुछ ठीक हो गया होता है, जहाँ पर उनके पास डेरियस भी आ जाता है और कसोनिया से कह देता है अपना किया हुआ वादा याद है। तो कसोनिया रसेल से उसके लिए हथकड़ियां लाने को कह देती है। फिर डेरियस माइकल के पास जाता है और उसे कहता है मेरी वजह से तुम्हें रसेल वापस मिल गई है और तुम्हारा ट्रिपल ए वाला रुतबा भी वापस मिल गया है। ऐसे ही भी एक दूसरे से बात करते रहते हैं। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म जाती है। I hope आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।